Hello friends, welcome to MathsInDepth. दोस्तों डीसी सर्किट की प्रीवियस वीडियो में हम देख रहे थे कि कैसे KCL and KVL law को किसी सर्किट पे हम अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में हम कुछ एडवांस लेवल के प्रॉब्लम देखेंगे, उन प्रॉब्लम्स को देखेंगे जिसमें स्टूडेंट्स को अक्सर डिफिकल्टी होती है। तो आइए सबसे फर्स्ट प्रॉब्लम को देखते हैं, जहां पर हमारे पास एक सर्किट दिया हुआ है और हमसे बोला जा रहा है find the potential at point A with respect to point B. और दोस्तों जब भी आपको इस तरह का क्वेश्चन आए जिसमें एक पॉइंट का पोटेंशियल दूसरे पॉइंट के रिस्पेक्ट में पूछा जा रहा है, मतलब वहां पर आपको पोटेंशियल डिफरेंस पूछा जा रहा है। मतलब पॉइंट ए और पॉइंट बी को आप इस सर्किट में ऑब्जर्व कीजिए। यहाँ पर हमारे पास पॉइंट ए है और यहाँ पर हमारे पास पॉइंट बी है। ये दोनों के बीच में हमें क्या करना है, पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है। यही इस लाइन का मतलब होता है। तो find potential difference point A and B, इसको ही हम अलग तरीके से कह सकते हैं find potential at point A with respect to point B. अब यहाँ पर आप सोचोगे यार ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है, लेकिन अगर मैं KCL KVL लगाना चाहता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों KVL के लिए हमें क्लोज सर्किट चाहिए, राइट। लेकिन यहाँ पर ए और बी के बीच में कोई क्लोज पाथ तो लूप दिख नहीं रहा है, तो कैसे इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर मैं जो ट्रिक बता रहा हूँ उसे ध्यान से देखिएगा। पहले आप इस सर्किट को अच्छे से एनालाइज कीजिए। जब भी दोस्तों यहाँ पर आप इस तरह के सर्किट को एनकाउंटर करेंगे एग्जाम में, तो आप एक यहाँ पे लूप देख रहे हैं और एक यहाँ पे लूप देख रहे हैं। वो दोनों लूप को कनेक्ट करने वाला जो यहाँ पे ब्रिज है वो ये है, 5 वोल्ट की बैटरी, ये दोनों लूप्स को कनेक्ट कर रही है, राइट। तो सबसे पहले हम ये ऑब्जर्व करेंगे यहाँ पर कि ए और बी के बीच में पोटेंशियल कैसे फाइंड करना है, तो मैं अभी थोड़ी देर में आपको बताऊंगा। लेकिन एक तो चीज फिक्स है कि 5 वोल्ट बैटरी के थ्रू कोई भी करंट पास नहीं होगा। उसका सिंपल सा रीजन क्या है, यहाँ पर हम देखते हैं। सपोज दोस्तों ये 30 वोल्ट की जो बैटरी है, इससे करंट पास हो रहा है से आई वन, ओके। अब दोस्तों ये जो आई वन करंट है ये 5 ओम रेजिस्टेंस के थ्रू जाएगा, फिर 10 ओम रेजिस्टेंस के थ्रू जाएगा, फिर उसके बाद 15 ओम रेजिस्टेंस के थ्रू जाएगा, same current I one, okay. और जब ये यहां पहुंचेगा आई वन करंट, दोस्तों अगर आई वन इस पॉइंट से स्प्लिट हो जाता है तो आई वन का कुछ हिस्सा यहां चला गया और कुछ हिस्सा यहां चला गया। अगर आप ऐसा सोच रहे हो तो वो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जितना करंट बैटरी से निकल रहा है उतना ही वापस लौटना चाहिए, राइट। तो इस दोस्तों ब्रिज से कोई भी करंट पास नहीं होगा। उसका एक सिंपल सा रीजन क्या है, क्योंकि दोस्तों ये जो हमारे पास ब्रिज है ये कोई क्लोज पाथ कनेक्ट नहीं कर रहा है। मतलब ये जो यहाँ पर एलिमेंट है नेटवर्क का, इसका दोस्तों कोई क्लोज पाथ नहीं है कि यहां से जो करंट जा रहा है वो वापस लौट कर आए, इसलिए यहां से कोई भी करंट नहीं पास होगा। उसका मैंने आपको एक्चुअल रीजन ही बता दिया कि अगर ये आई वन करंट यहां पर आता है और कुछ यहां से चला गया तो यहां पर कम लौटेगा, जो गलत है कंसेप्ट के हिसाब से, राइट। और आपको ये भी पता है इलेवेंथ ट्वेल्थ बेसिक में कि करंट तभी फ्लो होगा जब हमारे पास क्लोज पाथ हो। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो एलिमेंट है इसका कोई क्लोज पाथ है क्या, मतलब ये एलिमेंट से करंट वापस लौट के आ सकता है क्या, नहीं आ सकता, तो इससे करंट पास नहीं होगा। आप बोलोगे फिर इसे अटैच क्यों किया, इसका क्या पर्पस है। ये एक चीज कर सकता है कि क्योंकि एक बैटरी है तो ये बैटरी यहाँ पर दोस्तों पोटेंशियल कुछ क्रिएट करेगी, जिसकी वजह से ये सर्किट में जो करंट फ्लो हो रहा है उसमें इफेक्ट हो सकता है, ठीक है। तो एक चीज यहाँ पर आपने नोट किया कि ये जो सर्किट है यहाँ पर हमारे पास, ये जो 5 वोल्ट की बैटरी है, इससे कोई भी करंट यहाँ पे पास होने वाला नहीं है, ओके।
तो अगर आपको इतना दोस्तों समझ गया है तो आपको इतना भी समझ गया होगा कि ये जो हमारे पास दूसरा लूप है, इससे अगर मैं करंट सपोज लेता हूँ यहाँ पर इस डायरेक्शन में, आपको मालूम है करंट पॉजिटिव डायरेक्शन से नेगेटिव डायरेक्शन की तरफ जाता है, ठीक है। वैसे आप कोई भी डायरेक्शन चूज कर सकते हैं, आपको साइन से पता चल जाएगा जो भी आंसर निकलेगा करंट का, अगर वो नेगेटिव है तो आपका डायरेक्शन गलत चूज हुआ है। या मैंने ऑलरेडी आपको KCL KVL के वीडियो में बताया था। दोस्तों यहाँ पर अगर मैं इस लूप में करंट I to लूँ तो ये आई टू करंट यहाँ से निकल रहा है, तो इस एलिमेंट से कोई भी करंट नहीं जाएगा, because यहाँ पर क्या होगा, आई टू यहाँ से जाएगा, फिर आई टू यहाँ से जाएगा और फिर आई टू वापस लौटेगा बैटरी में। अगर आई टू यहाँ से स्प्लिट हो जाता था तो यहाँ से कम जाता था करंट, राइट, मतलब जितना यहाँ पे लौटेगा वो आई टू से कम होगा, वैसा हो नहीं सकता। तो इसलिए एक चीज यहाँ पे फिक्स हो गई कि ये फोर ओम रेजिस्टेंस और बैटरी के थ्रू करंट यहाँ पर जीरो है। ओके, एक बार आपने अगर ये नोट कर लिया, फिर दूसरा हम ऑब्जर्वेशन यहाँ पर ये करते हैं कि भाई अगर मुझे ए और बी के बीच में पोटेंशियल फाइंड करना है, तो अगर आपको इस चीज को प्रैक्टिकली करना होता तो आप पोटेंशियल कैसे मेजर करते थे? ऐसा बुक पेन लेकर कैलकुलेट थोड़ी ना करते थे। नॉर्मली एक वोल्ट मीटर लाते थे और ए और बी के बीच में कनेक्ट करते थे और उसके बीच में आपको पोटेंशियल डिफरेंस पता चल जाता था, राइट। तो यहाँ पर दोस्तों हम वही करेंगे, हम यहाँ पर पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच में एक वोल्ट मीटर कनेक्ट करेंगे। ऐसा हम एक्सपेरिमेंट समझो इस सर्किट के ऊपर कर रहे हैं कि पॉइंट ए और पॉइंट बी ये दोनों के बीच में एक मैं वोल्ट मीटर कनेक्ट कर देता हूं और वो वोल्ट मीटर जो भी रीडिंग दिखाएगा वही तो होगा answer for V A B, right. तो अब यहां पर आपको एक चीज और ऑब्जर्व करनी है कि यार ये जो मेरे पास वोल्ट मीटर है इसके किस टर्मिनल पे पॉजिटिव पोटेंशियल होगा, किस टर्मिनल पे नेगेटिव पोटेंशियल होगा। मैं फिर से एक चीज रिपीट करना चाहूंगा दोस्तों, हमें ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है तो मैं वो दोनों के बीच में एक वोल्ट मीटर कनेक्ट कर देता हूं और ऐसा करने से क्या होगा, एक क्लोज पाथ बन जाएगा। कैसा क्लोज पाथ? ऐसा क्लोज पाथ जिसमें मैं KVL लॉ को अप्लाई कर सकूं। आप देखोगे अगर मैं अब यहां से मूव करूं ए से लेकर इस पॉइंट पे, फिर यहां से लेकर बी पे, फिर बी से वोल्ट मीटर, फिर ए पे रिटर्न, तो ये क्लोज पाथ हुआ। एक और क्लोज पाथ है, ऐसे जाओ, ऐसे जाओ, फिर ऐसे जाओ, फिर ऐसे लौटो, तो मल्टीपल क्लोज पाथ है, आप किसी को भी चूज कर सकते हो KVL अप्लाई करने के लिए। तो दोस्तों जब भी आपके पास ऐसे टाइप के क्वेश्चन आए ना जिसके अंदर दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस पूछा गया हो, तो वहां पे एक आप वोल्ट मीटर कनेक्ट कर देना और फिर वहां पर KVL लगाना, तो आपके लिए इस प्रॉब्लम को एनालाइज करना काफी आसान हो जाएगा। ये जो मेथड बता रहा हूं मैं आपको, ये यूनिक मेथड है, आपको इंटरनेट पे कहीं और शायद नहीं मिलेगा ये मेथड जो मैं बता रहा हूँ, क्योंकि ये थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन है। बच्चों में कंफ्यूजन क्या होती है कि यार ए और बी पॉइंट तो अलग अलग है, उसमें KVL लगाऊं कैसे। तो इसलिए जब बहुत सारे अलग अलग टाइप के सर्किट आते हैं तो स्टूडेंट्स में कंफ्यूजन होने लगती है कि एक यूनिक मेथड ही अगर हम फॉलो करें तो ज़्यादा बेटर होता है। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है जहां पर आपको दो अलग अलग पॉइंट के बीच में अगर पोटेंशियल पूछा जाए तो हमेशा इसी मेथड से कीजिएगा, एक वोल्ट मीटर कनेक्ट कर दीजिएगा। और अगर अब ये वोल्ट मीटर कनेक्ट हो चुका है तो मैं अब यहाँ पर अज्यूम करूंगा, मान लीजिए यहाँ पे पॉजिटिव पोटेंशियल है, यहाँ पे नेगेटिव पोटेंशियल है, ठीक है। अगर मैंने गलत अजम्पशन किया है तो मुझे वोल्टेज की साइन से पता चल जाएगा कि मेरा अजम्पशन सही था कि गलत था। अब मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पर इसे कुछ नाम दे देता हूँ, ठीक है। ये जो पूरा मैंने लूप लिया है ना, इसे मैं कुछ नाम दे देता हूँ। ये ए है, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है ना, इस पॉइंट को मैं कह देता हूँ सी, क्योंकि बी ऑलरेडी यहाँ पर है।
फिर उसके बाद ये जो पॉइंट है इसे मैं कह देता हूँ point D, okay. And then उसके बाद दोस्तों हमारे पास ये जो पॉइंट है इसे मैं कह देता हूँ ई, और फिर इस पॉइंट को मैं कह देता हूँ, ये तो बी ऑलरेडी है। तो अब मैं यहाँ पर लूप अगर आप ऑब्जर्व करोगे ए सी डी ई बी और ए, मतलब A C D E B and then again A, इसमें लगाऊंगा KVL लॉ। आप ये भी चूज कर सकते थे ए सी डी, फिर डी से यहाँ इस पॉइंट को कुछ नाम दे दो, सपोज इसे मैं नाम एफ दे देता हूँ, तो F B and then again A, ये भी चूज करोगे तो आंसर सेम ही आने वाला है। अ, लेकिन अगर मैं यहाँ पर KVL लॉ लगाऊं तो मुझे दोस्तों ये 15 ओम रेजिस्टेंस के थ्रू करंट पता होना चाहिए, इसलिए मुझे I one की वैल्यू पहले निकालनी होगी। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पर KVL लॉ लगा रहा हूँ तो 6 ओम एंड 4 ओम के थ्रू करंट पता होना चाहिए, यानी आई टू की वैल्यू पता होनी चाहिए। तो अब I one I to कैसे निकालेंगे, बड़ा ही आसान है। मैं ये सिंपल से इस लूप में KVL लॉ लगाता हूँ। तो यहाँ पर मैं इस डायरेक्शन में, यहाँ पे मैं इसे अलग कलर से दिखा देता हूँ दोस्तों, मैं इस तरह लूप का डायरेक्शन लेता हूँ, आप कोई भी ले सकते हो। मतलब जब आप KVL लॉ लगा रहे हो तो कोई एक डायरेक्शन चूज कर लो, ठीक है, फिर उस डायरेक्शन में मूव करो। तो KVL लॉ लगा रहा हूं मैं ए सी, देन यहाँ पर इसका मैं कुछ नाम दे देता हूँ से जी एंड इसका नाम एच, ठीक है। सो इन द सर्किट या in the loop A C G H A में हम लगाएंगे KVL लॉ, ठीक है। In A C G H A by KVL law we will get, अब आपको KVL लॉ के रूल पता है कि अगर हम ए से स्टार्ट कर रहे हैं, देखो मैंने लूप का क्या यहाँ पर पॉइंट्स लिए हैं वो इंपॉर्टेंट है। ए से सी, सी से जी, जी से एच, एच से ए, तो आपको उसी डायरेक्शन में जाना है। तो ए से सी, ए से सी जाते समय आप किसके डायरेक्शन में जा रहे हो, करंट के डायरेक्शन में। तो दोस्तों करंट के डायरेक्शन में मेजर किया गया पोटेंशियल जो ड्रॉप होता है वो नेगेटिव लेते हैं हम। तो अब जब हम ए से सी जा रहे हैं तो पोटेंशियल ड्रॉप अक्रॉस 15 ओम क्या होगा, V equals to I R की फॉर्मूला लगेगी। तो आई यहाँ पर दोस्तों I one है, राइट, क्योंकि यही I one flow हो रहा है। देन उसके बाद जो हमारे पास रेजिस्टेंस है वो कितना है, 15 ओम, क्योंकि हम करंट के डायरेक्शन में जा रहे हैं तो माइनस साइन लगाएंगे, ओके। यहाँ पे लग गया माइनस साइन और I one into fifty, fifteen. Then दोस्तों यहाँ पर सी के बाद हम लोग जी की तरफ आएंगे, राइट, ए से सी, सी से जी। तो सी से जब जी की तरफ आएंगे तो हम बैटरी के नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जा रहे हैं, और आपको मैंने बताया था कि बैटरी का पोटेंशियल लिखते समय हम करंट का डायरेक्शन नहीं देखते, बैटरी के पोलैरिटी को देखते हैं। तो अगर मैं नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जा रहा हूं, मतलब हायर पोटेंशियल की तरफ जा रहा हूं, तब पोटेंशियल डिफरेंस आपको प्लस लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों हम लेंगे प्लस थर्टी, ये थर्टी क्या है, बैटरी का पोटेंशियल डिफरेंस। फिर दोस्तों हम जी से जब एच जा रहे हैं तो करंट के डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो अगेन 5 ओम के थ्रू जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा वो नेगेटिव लेंगे, यानी minus I one times five, ठीक है। I R की फॉर्मूला लगाई मैंने, V equals to I R. Then उसके बाद जब मैं एच से ए की तरफ जाऊंगा तो अगेन करंट के डायरेक्शन में हूं, तो फिर से यहां पर आएगा minus ten which is value of resistance into current which is I one, okay, and this is equal to zero. तो इसे हम थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। यहाँ पर आप देखोगे minus five I, minus ten I, minus fifteen I, फिर माइनस फिफ्टीन आई, तो माइनस कितना हो गया thirteen I, minus thirteen I दोस्तों वहां जाएगा तो हमें मिलेगा राइट हैंड साइड लेकर जाऊंगा तो थर्टी I one, यहाँ पर मैं आया कह रहा था, एक्चुअली मैं I one है वो, फिर से एक बार बता देता हूँ, minus five I one minus ten I one हो जाएगा माइनस फिफ्टीन I one, और उसमें से और माइनस फिफ्टीन I one जाएगा तो माइनस थर्टी I one हो जाएगा। तो माइनस थर्टी I one को मैं राइट हैंड साइड लेकर जाऊंगा तो प्लस थर्टी I one वो इक्वल किसके होगा, थर्टी के, ठीक है। So therefore I one is equal to मुझे क्या मिलेगा, वन एम्पियर। तो मुझे करंट पता चल गया इस सर्किट के थ्रू। वैसे दोस्तों हम अगर यहाँ पर लगाए सिमिलरली KVL लॉ, तो यहाँ पर मैं I one का आंसर लिख लेता हूँ और वीडियो का यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट ले लो और इस क्वेश्चन को आप नोटबुक में लिख लेना, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन अगर आपको आते हैं तो जो मैंने मेथड बताया इसे काफी आसान से आप सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अगर हम लोग D F BEE D ये जो आपको दिख रहा है लूप, इसके अंदर अगर हम लोग लगाए KVL लॉ तो आपको क्या मिलेगा, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ in D F B E D applying KVL. So जब हम डी से जा रहे हैं एफ की तरफ तो बैटरी के पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जा रहे हैं, मतलब पोटेंशियल डिक्रीज हो रहा है, तो माइनस ट्वेंटी। फिर उसके बाद दोस्तों हम लोग जब यहाँ पर जाएंगे टेन की तरफ तो हम करंट के अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, क्योंकि करंट हमने ऐसे लिया, राइट। तो यहाँ पर आएगा plus ten I two, right. फिर जब हम लोग ऐसे जा रहे हैं फोर ओम के थ्रू, अगेन हम करंट के अपोजिट डायरेक्शन में है तो फोर आई टू। फिर जब हम सिक्स ओम के जा रहे हैं फिर अगेन करंट के अपोजिट डायरेक्शन में है तो six I two and this is equal to what, zero. यहाँ पर आप दोस्तों देखोगे ten plus four plus six ये ट्वेंटी हो गया, तो हमें मिलेगा twenty I two is equal to twenty, ठीक है। तो यहाँ पर आई टू की वैल्यू भी कितनी आ जाएगी, वन एम्पियर, मतलब I one और आई टू दोनों क्या है, वन एम्पियर है। तो अगर मेरे को एक बार I one और आई टू मिल गया तो अब मैं सिंपली क्या करूंगा, जो हमें वी ए बी चाहिए इस वाले लूप में लगाऊंगा KVL, ओके। तो इस कैलकुलेशन को मैं यहाँ पर रफ कर देता हूं। सो I hope आपको ये समझ में आ रहा है कि कैसे पहले हमने I one I to की वैल्यू निकाली और ये ब्रिज के थ्रू करंट जीरो है। अब ये सब हो जाने के बाद अब हम फाइनल आएंगे अपने लूप में, कौन सा लूप, ये वाला। So in A C D E B and, uh, दोस्तों बी के बाद यहाँ पर हम बी से वापस लौट रहे हैं कहाँ पर, ए की तरफ, तो ए, ठीक है। अप्लाई करेंगे बाय KVL लॉ। सो देखिएगा जब दोस्तों मैं ए से सी जाऊंगा, ए से सी, तो मैं करंट के डायरेक्शन में जा रहा हूं, तो फिफ्टीन ओम के थ्रू कितना पोटेंशियल ड्रॉप होगा, minus fifteen into current, current कितना आया वन एम्पियर, तो वन। फिर उसके बाद मैं ये बैटरी के थ्रू जा रहा हूं, बैटरी का पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जा रहा हूं, राइट, तो माइनस फाइव। फिर दोस्तों ये जो रेजिस्टेंस है इसके थ्रू पोटेंशियल ड्रॉप निकालना है, लेकिन करंट तो फ्लो नहीं हो रहा है, तो V equals to I R की फॉर्मूला के हिसाब से आई जीरो है, तो पोटेंशियल ड्रॉप कुछ भी नहीं होगा, राइट, तो इसको छोड़ दो। फिर हम लोग आएंगे डी की तरफ, फिर हम डी से ई जा रहे हैं करंट के डायरेक्शन में, अगेन यहाँ पर करंट के डायरेक्शन में तो नेगेटिव माइनस सिक्स इंटू यहाँ पर करंट कितना है वन, तो वन। फिर इसके बाद दोस्तों जब फोर ओम के थ्रू जाएंगे तो again negative minus four into one, समझ रहे हैं, फोर रेजिस्टेंस है, आई वन का है करंट।
फिर उसके बाद हम बी से सीधा आएँगे यहाँ पर ए की तरफ, लेकिन जब हम पोटेंशियल यहाँ पर जो दोस्तों जो मैंने कनेक्ट किया वोल्ट मीटर, उसका यहाँ पर माइनस मैंने लिया है, यहाँ पर पॉजिटिव लिया है, आप कोई भी ले सकते हो साइन, ठीक है, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पर दोस्तों माइनस से प्लस की तरफ आ रहे हैं, यानी इंक्रीजिंग डायरेक्शन में आ रहे हैं पोटेंशियल की, तो यहाँ पर आ जाएगा plus V A B and this is equal to zero. अच्छा, आप कैलकुलेट करते हैं हम यहाँ पर आंसर कितना आता है, तो आप देखेंगे माइनस फिफ्टीन माइनस फाइव कितना हो गया, minus twenty, minus twenty, then उसके बाद माइनस सिक्स माइनस सिक्स कितना हो गया, माइनस टेन, तो minus twen-, minus twenty minus ten minus thirty, so therefore V A B is equal to आ जाएगा यहाँ पर दोस्तों थर्टी वोल्ट, राइट। तो ये हमारा हो जाएगा total answer for potential difference between point A and point B. तो बड़ा आसान था। आइए दोस्तों इसी के ऊपर एक और क्वेश्चन देखते हैं। सो, यहाँ पर दोस्तों हमारे पास जो सेकंड क्वेश्चन है वो प्रीवियस जैसा ही है, और यहाँ पर हमें कहा जा रहा है find potential at point E with respect to point C, और फिर से वो उसी टाइप का क्वेश्चन है, हमें point E and point C के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस पूछा जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे जो पॉइंट ई है हमारे पास वो यहाँ पर है और पॉइंट सी हमारे पास यहाँ पर है। दोनों के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस अगर आपसे पूछा जा रहा है तो मैंने आपको मेथड बताया, दोनों के बीच में वोल्ट मीटर कनेक्ट, कनेक्ट कर दो। तो यहाँ पर दोस्तों मैं पॉइंट सी और पॉइंट जो ई है उसके बीच में कुछ इस तरह वोल्ट मीटर को कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। और आप कोई पोला-, कोई भी पोलैरिटी वोल्ट मीटर की ले सकते हैं। यहाँ पर मैं माइनस ले लेता हूँ, यहाँ पे प्लस ले लेता हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, जैसा कि हम प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, इसकी जो पहला वाला क्वेश्चन था उसमें डिस्कस कर चुके हैं कि ये जो हमारे पास ब्रिज है, मतलब बी से एच, इसके थ्रू करंट क्या होगा, इसके थ्रू करंट यहाँ पर जीरो होने वाला है, राइट। और दोस्तों आप सोचोगे सर आपने वोल्ट मीटर कनेक्ट किया तो उसके थ्रू तो करंट जाएगा ना, तो मुझे लगता है आपने बेसिक्स पढ़ा होगा अपने इलेवेंथ ट्वेल्थ में कि वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस इन्फाइनाइट होता है, तो उसके थ्रू भी कोई करंट नहीं पास होगा। नहीं तो आप सोचोगे सर ये कनेक्ट करते ही क्लोज पाथ बन गया ना, तो अब ये ब्रिज से करंट पास होगा। नहीं नहीं, वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस इन्फाइनाइट होता है, उसके थ्रू करंट पास नहीं होता है आइडियली, ओके। तो यहाँ पर दोस्तों अब हम क्या करेंगे, लूप वन और लूप टू में पहले करंट फाइंड करेंगे, जैसे अभी हमने थोड़ी देर पहले किया था। अगर आप ऑब्जर्व करोगे पॉइंट डी जो है और जो पॉइंट सी है इसको मैंने शॉर्ट कर दिया है। तो दोस्तों जैसे ही किसी दो पॉइंट को शॉर्ट, यहाँ पर सॉरी दो पॉइंट को शॉर्ट कर देते हैं तो उनका पोटेंशियल डिफरेंस सेम हो जाता है। मतलब पॉइंट डी पे जो पोटेंशियल है वही पॉइंट सी पे पोटेंशियल हो जाएगा। इसलिए दोस्तों ये रेजिस्टेंस के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस क्या हो गया, जीरो हो गया। इसलिए रेजिस्टेंस के थ्रू कोई भी करंट पास नहीं होगा। अब अगर उसके थ्रू कोई करंट पास नहीं हो रहा है, मतलब उसके थ्रू पोटेंशियल ड्रॉप नहीं है, इसलिए उसे निकाल दो या रखो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आप कंसीडर कर सकते हो कि ये है ही नहीं, सिंपली एक वायर है जो ऐसे जा रहा है, समझे। तो जब भी दो किसी नेटवर्क के दो एलिमेंट को हम शॉर्ट कर दे थ्रू अ वायर, तो वो नेटवर्क के थ्रू कोई भी करंट नहीं जाएगा, तो उसे आप रिमूव कर दो, ठीक है। ये रूल को याद रखिएगा, because potential difference same हो गए तो करंट नहीं पास हो रहा है, पोटेंशियल ड्रॉप नहीं है, तो उसके रहने नहीं रहने से कोई फर्क नहीं पड़ता। अब देखो यहाँ पर हमारे पास बैटरी है फाइव वोल्ट की, तो पहले इसमें मैं, अ, यहाँ पर अज्यूम करता हूँ कि यहाँ से करंट जा रहा है I one. सो दोस्तों ये I one current यहाँ से जाएगा, फिर ये I one current यहाँ पर आएगा, फिर ये I one current यहाँ पर आएगा, राइट। अब वैसे ही दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे ये करंट सोर्स है, इसके बारे में मैंने आपको बताया था प्रीवियस वीडियो में। तो करंट सोर्स एक ऐसा सोर्स होता है जो कांस्टेंट करंट सर्किट को प्रोवाइड करेगा। तो ये एक ऐसा डिवाइस है जो ये पूरे सर्किट को कांस्टेंट करंट देगा। तो इससे अगर कितना एम्पियर निकल रहा है, टू एम्पियर निकल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर टू एम्पियर जाएगा, फिर यहाँ पर टू एम्पियर जाएगा, फिर उसके बाद यहाँ से टू एम्पियर और यहाँ पर टू एम्पियर वापस आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सर्किट्स को कुछ नाम दे देता हूँ, अच्छा ऑलरेडी नाम दिए हुए हैं। तो देखो यहाँ पर मैं अगर A B C D A in loop A B C D A इसमें अगर KVL लगाऊं तो हमें क्या मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं ए से। दोस्तों ए से बी कुछ नहीं है, बी से सी जाते समय रेजिस्टेंस है और हम करंट के अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं क्योंकि करंट ऐसे आ रहा है। तो यहाँ पर मैं पोटेंशियल ड्रॉप पॉजिटिव लूंगा। पोटेंशियल ड्रॉप क्या होगा, current I one into resistance two. Then उसके बाद हम लोग आएंगे सी से डी, डी से ए आते समय बैटरी आ रही है और बैटरी के पॉजिटिव से नेगेटिव जा रहे हैं, तो यहाँ पे पोटेंशियल ड्रॉप नेगेटिव रहेंगे विच इज माइनस फाइव, जो यहाँ पर इसका ईएमएफ है। फिर से हम वापस ए पे आ गए and this is equal to zero. और यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि I one की वैल्यू आपको मिलेगी माइनस फाइव को वहां लेकर जाओ, फाइव डिवाइड बाई टू, ये जो टू मल्टीप्लाई में वो डिवाइड हो जाएगा और हमें आंसर मिलेगा टू पॉइंट फाइव एम्पियर, राइट। अब दोस्तों यहाँ पर हमारे पास जो सेकेंड लूप है इसके अंदर तो करंट सोर्स है और करंट सोर्स टू एम्पियर करंट ये पूरे सर्किट को क्या कर रहा है, सप्लाई कर रहा है। इसलिए इस लूप के अंदर हमें कोई भी KVL लॉ लगाने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी हमें करंट पता है उस सर्किट में क्या फ्लो हो रहा है, तो हम क्यों KVL लॉ लगाए, राइट। तो यहाँ का हमें करंट पता है, यहाँ का पता चल गया KVL लॉ से। अब हम लोग आते हैं मेन अपने लूप के ऊपर जिसमें हमें वोल्टेज फाइंड करना है। दोस्तों ये जो वोल्ट मीटर मैंने वी लगाया है इसका जो वोल्टेज है वो मैं लिख देता हूँ। हमें किन पॉइंट के बीच में वोल्टेज फाइंड करना है, ई और सी के बीच में। तो इसे मैं लिख देता हूँ वी ई सी, ओके। तो अब देखिए मैं KVL लॉ यहाँ पर अप्लाई करता हूँ in loop what, in loop C B H E C, समझे ये क्लोज पाथ है ना, मतलब आपको सी से चालू कर सी पे ही लौटना है, C B H E C. तो in C B H E C applying KVL law by KVL law we will get what. देखिए सी से जब हम बी में आ रहे हैं तो करंट के डायरेक्शन में आ रहे हैं तो पोटेंशियल ड्रॉप नेगेटिव होगा, यानी माइनस टू, देन करंट कितना निकला था टू पॉइंट फाइव, यानी five by two, right. Then उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर जाएंगे बी से एच की तरफ, बी से एच की तरफ जाते समय बैटरी दिख रही है जिसके माइनस से प्लस की तरफ जा रहे हैं तो प्लस एट। फिर दोस्तों ये रेजिस्टेंस के थ्रू कोई करंट नहीं है तो यहाँ पे पोटेंशियल ड्रॉप जीरो होगा, इसको मत कंसीडर करो। फिर एच से जब हम लोग आएंगे ई की तरफ, एच से हम ई की तरफ आएंगे तो करंट के डायरेक्शन में आ रहे हैं, कितना करंट है टू एम्पियर का, और यहाँ पे रेजिस्टेंस कितना है फाइव ओम का, तो minus five into two. Then उसके बाद हम लोग ई से आ रहे हैं सी की तरफ, लेकिन दोस्तों ई से सी की तरफ आते समय इसे हमें प्लस और इसे माइनस कंसीडर किया है, तो प्लस से माइनस की तरफ कौन सा पोटेंशियल ड्रॉप होगा, डिक्रीज हो रहा है पोटेंशियल, तो यानी पोटेंशियल हमें नेगेटिव लेना होगा, minus V E C and this is equal to zero. ठीक है, आप दोस्तों इसे प्लस और इसे, सॉरी, इसे माइनस और इसे प्लस भी ले सकते थे, उसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हमें मैग्नीट्यूड से मतलब है, जो साइन आ रही है वो बता रही है कि अगर पॉजिटिव आ रहा है तो आपने सही पोलैरिटी ली थी, नेगेटिव आ रहा है मतलब कुछ गलत किया आपने, अपोजिट लिया है, मतलब गलत मतलब मैग्नीट्यूड आपको किसी भी केस में सेम ही मिलेगा, चाहे आप इसे प्लस कंसीडर करो चाहे माइनस कंसीडर करो, सिर्फ वोल्टेज की जो फाइनल आंसर होगी उसमें साइन मतलब प्लस या माइनस हो सकता है, तो उससे आपका कोई मार्क्स एग्जाम में नहीं कटने वाला है या उससे आपका कंसेप्ट गलत है ऐसा कुछ नहीं है। तो उससे बस ये पता चल रहा है कि जो भी पोलैरिटी आपने ली है अगर माइनस में आंसर आ रहा है तो पोलैरिटी एक्चुअली में अपोजिट है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आप देखोगे टू और टू ये जो है ये कैंसिल हो जाएगा, minus five plus eight, minus five plus eight यहाँ पे करोगे तो क्या मिलेगा आपको, थ्री मिलेगा। और थ्री में से यहाँ पर अगर मैं टेन सब्ट्रैक्ट कर दूं, I hope आपको ये समझ में आया, ये टू टू कैंसिल हो गया, तो एट में से फाइव गया तो यहाँ पर दोस्तों आ गया अपने पास प्लस थ्री आ गया, और थ्री में से हमारे पास माइनस टेन अगर जाएगा यहाँ पर तो थ्री में से माइनस टेन जाएगा तो माइनस सेवन आ जाएगा और हमें आंसर मिलेगा वी ई सी का आंसर is, यहाँ से दोस्तों माइनस सेवन जाएगा उस तरफ तो प्लस सेवन हो जाएगा, तो यहाँ पर minus V E C is equal to plus seven, so therefore V E C is equal to seven volt, right. तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा कि कैसे हमने यहाँ पर ये जो लूप है इसके अंदर KVL लगाकर हमने वोल्टेज निकाला। दोस्तों अगली बार अगर आपको ऐसा ही सिमिलर क्वेश्चन दिखता है तो उसमें आप फटाक से वोल्ट मीटर कनेक्ट कर दीजिएगा और KVL लगा दीजिएगा, पहले आप दोनों करंट फाइंड कर लीजिए, then आपको आसानी से आंसर आ जाएगा। तो अगली बार से ऐसे क्वेश्चन देखें तो कंफ्यूज मत होइएगा। आइए कुछ और क्वेश्चन ऐसे ट्विस्टेड क्वेश्चन हम आगे देखते हैं। सो दोस्तों यहाँ पर हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें हमें फाइंड करना है वी ए ए डैश, यानी पॉइंट ए और ए डैश, ये दोनों के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है। तो मैंने जैसा कि आपको बताया था कि अगर ऐसे क्वेश्चन आए तो सिंपली आपको क्या करना है, जिन दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है उनके बीच में वोल्ट मीटर कनेक्ट कर दो। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पॉइंट ए और पॉइंट ए डैश ये दोनों के बीच में कनेक्ट कर देंगे वोल्ट मीटर को, और उसका पोटेंशियल जो होगा उसे मैं कहता हूँ V A A dash. Obviously A और ए डैश के बीच का पोटेंशियल निकाल रहा है तो उसे हम वी ए ए डैश कह सकते हैं कि उसका जो भी रीडिंग है वो वी ए ए डैश है। अब यहाँ पर आपको दूसरा चीज ये देखना है कि पोटेंशियल जो यहाँ पर आपने ये लगाया हुआ है वोल्ट मीटर, इसके किसी एक को टर्मिनल को प्लस दूसरे को माइनस बोल दो। यहाँ पर दोस्तों इसे मैं माइनस कंसीडर कर देता हूँ, इसे प्लस कंसीडर कर देता हूँ, आप किसको भी ले सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर यहाँ पर दोस्तों आप देखोगे जो हमें सर्किट दिया गया है यहाँ पर सब जगह वोल्टेज वोल्टेज सब बैटरियां ही बैटरियां दिख रही है, कहीं रेजिस्टेंस है क्या नहीं। अगर कोई सर्किट में रेजिस्टेंस ही नहीं है तो आपको करंट फाइंड करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली यहाँ पर आप KVL लॉ लगा सकते हो। अच्छा, KVL लॉ लगाने के लिए हम पहले एक लूप चूज कर लेते हैं। तो बहुत सारे लूप आपको यहाँ पर दिखेंगे, पहले मैं नाम दे देता हूँ यहाँ पर। ये सपोज ये ए है, ये पॉइंट बी है, ये पॉइंट सी है और ये तो ए डैश है ही। और यहाँ पर दोस्तों अगर हम ये लूप चूज करें A B C A dash then again A, या तो ये चूज करो या तो ए, देन उसके बाद सी, देन उसके बाद ए डैश, देन उसके बाद ए। तो आपको जो भी सही लगे आप उसे चूज कर सकते हो। तो यहां पर अगर मैं अप्लाई करूं in in loop A then B then C then A dash ये वाला एंड उसके बाद फिर से ए पे रिटर्न ठीक है? इसके अंदर का दोस्तों अगर हम लोग KVL लॉ लगाए तो कैसे लगेगा? ए से बी जाते समय हम बैटरी से गुजर रहे हैं, उसके माइनस से प्लस की तरफ़, यानी इंक्रीजिंग पोटेंशियल में तो पोटेंशियल हम पॉजिटिव लेंगे थ्री फिर दोस्तों बी से सी जाते समय अगेन माइनस से प्लस की तरफ़ जा रहे हैं तो अगेन पॉजिटिव पोटेंशियल होगा प्लस टू फिर दोस्तों सी से अगर ए जाए तो हम बैटरी के माइनस से प्लस की तरफ़ जा रहे हैं तो अगेन हम यहाँ पे प्लस लेंगे, और प्लस क्या लेंगे? यहाँ पर पोटेंशियल कितना दिया गया माइनस वन ठीक है? समझे? मतलब माइनस से प्लस जाते समय मैंने पोटेंशियल प्लस लेना है, लेकिन जो मैग्नीट्यूड पुट दिया गया है उसको एज it is put करना है, जो है माइनस वन ओके तो यहाँ पर अब हम ए से आएँगे सॉरी ए डैश से आएँगे ए की तरफ़। दोस्तों ए डैश से ए की तरफ़ आते समय आप देख रहे हो, इसे मैंने प्लस और इसे माइनस लिया है। तो प्लस से माइनस की तरफ़ जा रहा हूँ तो यहाँ पे पोटेंशियल ड्रॉप क्या होगा? नेगेटिव होगा। तो इसे मैं लूँगा minus V A A dash and this is equal to zero अब तुरंत ही यहाँ पर देख सकते हैं three plus five three plus two five होगा। फाइव में से वन गया तो फोर और फोर को उस तरफ़ लेकर जाऊँ तो मुझे मिलेगा minus V A dash is equal to minus four right तो अब दोस्तों ये माइनस माइनस कैंसिल हो गया और मुझे मिल जाएगा V A A dash is equal to four volt. तो ये है हमारा फाइनल पोटेंशियल डिफरेंस। तो आपने देखा कैसे हमने वोल्ट मीटर के कंसेप्ट से ऐसे किसी भी प्रॉब्लम को कितना आसान बना दिया। आइए एक और लास्ट प्रॉब्लम देखते हैं। सो, यहाँ पर दोस्तों जो हमारा अगला क्वेश्चन है वो काफी इंटरेस्टिंग है, जिसमें हमारे पास एक ऐसा सर्किट दिया गया है जिसमें एक बैटरी दिख रही है और इस पूरे सर्किट के बाहर से कहीं से तो फाइव एम्पियर आ रहा है। अब देखो स्टूडेंट अक्सर इसमें कंफ्यूज होते हैं कि अरे सर यहाँ पे तो ये ऐसा लटका हुआ दिख रहा है, इसमें करंट कैसे फ्लो हो रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको समझना है इस तरह के डायग्राम का मतलब है कि कहीं से बाहर से फाइव एम्पियर करंट आ रहा है, मतलब किसी एक्सटर्नल सर्किट से करंट यहाँ पर आ रहा है और जो फाइव एम्पियर आ रहा है ना वो देखो बाहर भी निकल रहा है। टू एम्पियर और थ्री एम्पियर मिला तो कितना हुआ फाइव एम्पियर, मतलब जितना एंट्री कर रहा था उतना बाहर निकल के फिर से उस सर्किट के पास वापस चला जाएगा। तो आपको यहाँ पर ये टेंशन लेने की जरूरत नहीं है वो सर्किट कौन सा है, आपको बस यहाँ पर ये अज्यूम करना है कि बाहर से कहीं तो फाइव एम्पियर करंट आ रहा था और वो फिर से निकल के उसके पास वापस जा रहा है। देखो ये टोटल फाइव है, राइट। लेकिन यहाँ पर दोस्तों हमें एक चीज और ऑब्जर्व करनी होगी। अब कैलकुलेट क्या करना हो तो हम बाद में देखेंगे, पहले सर्किट को तो एनालाइज कर ले, सर्किट में सारी चीजें बरोबर है कि नहीं। अब अगर ये बैटरी है तो इस बैटरी की वजह से भी इस सर्किट में कोई करंट फ्लो होगा ना, ऐसा थोड़ी ना कि जो फाइव एम्पियर बाहर से आ रहा है वही यहाँ पर जाएगा, नहीं, ये बैटरी की वजह से भी कुछ करंट फ्लो होगा। तो अगर मैं अज्यूम करूं यहाँ पर कि इस बैटरी की वजह से यहाँ पर करंट फ्लो हो रहा है सपोज I one, तो दोस्तों ये जो I one current है, देखो आप जब करंट स्प्लिट करोगे ना तो आपको खुद ही पता चल जाएगा आप गलत कर रहे हो कि सही कर रहे हो। अगर दोस्तों हम I one current यहां से लेकर जाए इसके पास ऐसे, फिर ये जो I one है यहां से फाइव एम्पियर आ रहा है ये करंट, तब दोनों मिल जाएंगे, दोनों मिल जाएंगे तो यहां पर अगर कितना हो जाएगा, यहां पर हो जाएगा five plus I one, right. और वो जो फाइव प्लस I one यहां जाएगा तो उसमें से टू एम्पियर यहां चला गया, थ्री एम्पियर यहां चला गया, मतलब फाइव एम्पियर निकल गया। तो दोस्तों फाइव प्लस I one से अगर फाइव एम्पियर निकल जाए तो बचा कितना, I one. तो यहाँ पर दोस्तों इससे अब पास होगा I one. तो हमारा जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो सही है। अगर आप इस करंट को कंसीडर नहीं करते थे, अगर आप ये सोचते थे कि यार यहाँ से फाइव एम्पियर आया और उसमें से कुछ यहाँ से चला गया, कुछ यहाँ से चला गया, फिर दोस्तों जब दोनों आके यहाँ पर मिले, दोनों आकर यहाँ पर मिले, तो फिर उसमें से कुछ यहाँ चला गया, कुछ उसमें से यहाँ चला गया, ऐसा अगर आप सोच रहे हो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये जो बैटरी है इसकी वजह से भी करंट फ्लो होगा, ये यहाँ पर आपको लेना होगा और ये लॉजिकल भी है। I hope आपको अच्छे से समझ में आएगा कि हम ऐसा क्यों कंसीडर कर रहे हैं। तो अगर दोस्तों आपको ये पूरा कंसेप्ट समझ गया है कि कैसे हमें यहाँ पर करंट को स्प्लिट करना है, तो अब हम क्या करेंगे, इस अंदर वाले लूप में KVL लॉ लगाएंगे और हमें I one पता चल जाएगा। तो देखते हैं क्वेश्चन में पूछा क्या गया है। क्वेश्चन में पूछा गया हमसे find R if voltage across 15 ohm resistor is 30 volt. अब अगर यहाँ पे हमें, यहाँ पर अगर आप ऑब्जर्व करोगे, हमें दे के रखा है कि ये जो थ-, अ, फि-, 15 ओम का रजिस्टर है इसके अक्रॉस वोल्टेज जो ड्रॉप है वो 30 वोल्ट का है। तो अगर मैं सिंपल से यहाँ पर लॉजिक अप्लाई करूँ V equals to I R, KVL भी लगाने की जरूरत नहीं है इनिशियली, अगर V equals to I R का मैं लॉजिक यूज करूँ तो उसके हिसाब से दोस्तों अगर इसके अक्रॉस पोटेंशियल जो ड्रॉप है वो 30 वोल्ट का है, तो यहाँ पर आर की वैल्यू कितनी है 15, इसलिए मुझे पता चल गया कि जो करंट है इसके थ्रू जिसे मैं I one ले रहा हूँ तो इसे मैं I one लिख देता हूँ, ठीक है। सो I one की वैल्यू क्या आएगी 30 divide by 15 which is 2 ampere, okay. तो एक बार आपको ये समझ गया यार कि इसके थ्रू करंट 2 एम्पियर है, तो मुझे करंट सर्किट में पता चल गया और अननोन एलिमेंट क्या है सिर्फ आर, तो हमें फाइंड क्या करना है, आर फाइंड करना है। तो अब मैं इस लूप में लगाऊंगा KVL, तो इसे मैं कुछ नाम देता हूँ। KVL लगाने के पहले आप सर्किट को कुछ नाम दे दो, मतलब ऐसे कुछ, ये ले-, लेट ये पॉइंट ए है, फिर इसके बाद ये पॉइंट बी है, फिर उसके बाद ये पॉइंट जो है वो सी है, ये पॉइंट जो है वो डी है, ठीक है। सो अब इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, in A B C D A इसके अंदर लगाता हूँ अप्लाइंग KVL लॉ। दोस्तों अगर हम KVL लॉ लगाए, ए से स्टार्ट कर रहे हैं, सो ए से बी जाते समय यहाँ पर दोस्तों हम अगर देखें तो प्लस से माइनस की तरफ जा रहे हैं। देखो यहाँ पर आप देखोगे हम करंट के डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो करंट के डायरेक्शन में पोटेंशियल ड्रॉप नेगेटिव होता है, लेकिन ऑलरेडी देखे रखा है इसके थ्रू पोटेंशियल ड्रॉप 30 है, तो या तो डायरेक्टली लिख दो 30 या तो करंट 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो भी आंसर 30 आएगा। तो यहाँ पर दोस्तों अगर मैं देखूं तो मैं करंट के डायरेक्शन में जा रहा हूं तो मुझे 30 नहीं माइनस थर्टी लिखना होगा, ये ध्यान रखिएगा। और दूसरी चीज ये, यहाँ पर मैं एक चीज बताना भूल गया कि अगर हम ये यहाँ पर मैंने करंट का डायरेक्शन कैसे लिया, ऐसे लिया है ना, और आपको एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आता है तो वैसे ही लेना होता था, क्योंकि यहाँ पर पोलैरिटी दे के रखी है प्लस और माइनस। तो अगर पोलैरिटी दी गई है प्लस से माइनस तो आपको मालूम है करंट प्लस से माइनस में जाता है, तो आपको करंट उसी डायरेक्शन में लेना है, समझे। तो अगर पोलैरिटी दे के रखी है तो करंट का डायरेक्शन उसके अकॉर्डिंग लीजिएगा, नहीं तो आंसर में आपको नेगेटिव साइन मिलेगा, ओके। तो दोस्तों यहाँ पर मिलेगा हमें, अ, ए से B potential minus thirty because current के डायरेक्शन में जा रहे हैं। फिर यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो I one के लिए 2 है, फाइव प्लस टू कितना होगा सेवन, सेवन इंटू फाइव कितना होगा थर्टी फाइव, तो माइनस थर्टी फाइव हमें इसके अक्रॉस मिल जाएगा। फिर इसके अक्रॉस जब आएंगे तो I one के लिए 2 है और आर यहाँ पर दोस्तों अननोन है और करंट I one two है तो माइनस टू are, यहाँ पे पोटेंशियल ड्रॉप इसके अक्रॉस माइनस टू are होगा। फिर दोस्तों यहाँ से यहाँ आते समय हम बैटरी के नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ आ रहे हैं तो पोटेंशियल इंक्रीज हो रहा है तो प्लस हंड्रेड।
And this is equal to zero. So therefore two R, अब देखो यहाँ पर minus thirty minus thirty five ये कितना हो जाएगा total sixty five, sixty five minus sixty five minus sixty five दोस्तों अगर हंड्रेड से सब्ट्रैक्ट होगा तो कितना हमें मिलेगा थर्टी फाइव, राइट। तो ये therefore R is equal to thirty five divide by two which is seventeen point five ohm. तो ये है दोस्तों फाइनल आर की हमारी वैल्यू। I hope आपको ये प्रॉब्लम समझ में आया होगा। और दोस्तों अगर अगली बार से आपको इस तरह का कोई प्रॉब्लम आता है तो उसे अच्छे से ऑब्जर्व कीजिएगा कि करंट अगर कहीं बाहर से आ रहा है और अंदर भी बैटरी है तो उसकी वजह से भी कोई करंट होगा, इसे नोट करके रख लीजिए। तो आइए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम MID Pro app पे इससे भी कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं ताकि आपका कमांड जो KCL KVL पे है वो अच्छे से बैठ जाए।